राम मंदिर से आए चावलों का क्या करें? रामलला के प्राण प्रतिष्ठा के लिए घर घर भेजा जा रहा न्योता। अयोध्या राम मंदिर में 22 जनवरी 2024 को रामलला की मूर्ति की प्राण प्रतिष्ठा की जाएगी। इसको लेकर लोगों को अक्षत देकर न्योता दिया जा रहा है। लेकिन यहाँ ज्यादातर लोग इस बात को लेकर कंफ्यूजन में कि आखिर श्रीराम मंदिर से अक्षत के रूप में आए चावलों का क्या करें, किन शुभ कामों में कर सकते हैं प्रयोग, क्या चावलों से प्रसाद आदि भी बनाया जा सकता है। इस बात को लेकर ज्यादातर लोगों में कंफ्यूजन बनी हुई है। इस बारे में विस्तार से जानकारी दे रहे हैं। अयोध्या में बने राम मंदिर में भगवान श्रीराम 22 जनवरी को विराजमान होंगे। इस प्राण प्रतिष्ठा की प्रतीक्षा हर कोई बड़ी उत्सुकता के साथ कर रहा है। देश के ज्यादातर हर एक मंदिर में इस ऐतिहासिक अवसर पर विशेष पूजा और अनुष्ठान के कार्यक्रम का आयोजन किया गया है। इसके लिए घरों-घरों में जाकर अक्षत निमंत्रण महा अभियान चलाया जा रहा है, जिसकी शुरुआत 1 जनवरी से पूरे देश भर में कर दी गई है ताकि 22 जनवरी से पहले ये आमंत्रण लोगों के घर तक पहुंचाया जा सके और इस भव्य आयोजन की सूचना उन्हें दी जा सके। चलिए जानते हैं इस अभियान के बारे में कुछ जरूरी जानकारियां। राम मंदिर से आए चावलों से करे पांच काम, घर में पधारेंगे श्री राम, होगा सुख शांति का वास। एक, धन प्राप्ति के लिए हिंदू धर्म में अक्षत के बिना कोई भी पूजा पाठ अनुष्ठान संपन्न नहीं होता। चावल देवताओं का अन्न है। राम मंदिर से आए पीले चावल को आप लाल कपड़े में बांधकर तिजोरी में रख सकते हैं। चावल शुक्र का प्रतिनिधित्व करते हैं, जो धन के कारक है। ऐसे इन पूजित चावलों को धन स्थान पर रखना धन प्राप्ति की राह आसान बनाने में मदद करेंगे। श्रीराम घर में पधारेंगे। दो, मांगलिक कार्य में इस्तेमाल रामलला के प्राण प्रतिष्ठा के लिए न्योता के रूप में मिले चावलों को बहुत शुभ माना जा रहा है। ज्योतिषाचार्य अनिश व्यास जी के अनुसार किसी भी शुभ कार्य से पहले इन चावलों को मस्तक पर लगाकर तिलक करें, इससे कार्य में बाधा नहीं आएगी। तीन, खीर का भोग प्रसाद के रूप में इन चावल की खीर बनाएं, इसमें केसर डालकर भगवान को भोग लगाएं और परिवार सहित इस प्रसाद को ग्रहण करें। मान्यता है इससे परिवार में मिठास बढ़ती है। चार, नई दुल्हन नई दुल्हन अपनी पहली रसोई में इन चावलों का प्रयोग कर सकती है।
मान्यता है इससे मां अन्नपूर्णा घर में वास करती है, रिश्ते मजबूत होते हैं। पाँच, बेटी को शादी में दान। घर में बेटी की शादी है तो उसे ये चावल भेंट स्वरूप में दे सकते हैं। ज्योतिषाचार्य के अनुसार इससे घर में बरकत आती है। ससुराल और मायका दोनों समृद्धि से परिपूर्ण रहता है। अयोध्या राम मंदिर प्रतिष्ठा महोत्सव की शुभकामनाएं। ऐसे नए नए वीडियो देखने आज ही सब्सक्राइब कीजिए। जय श्री राम।